सवाईपुर कस्बे के निकटवर्ती सालरिया गाँव में दोपहर को एक खेत पर लगे ट्रांसफार्मर में शॉर्ट सर्किट के चलते गेहूँ की फ़सल जलकर राख हो गई। सूचना पर भीलवाड़ा से पहुँची दमकल की वजह से ग्रामीणों ने आग पर काबू पाया। कोटरी थाना क्षेत्र के सालरिया गाँव में बालूलाल सुवालका के खेत पर दोपहर को खेत की मेड़ पर लगे ट्रांसफार्मर में शॉर्ट सर्किट के चलते आग लग गई, जो खेत में खड़ी गेहूँ की फ़सल को अपनी चपेट में ले लिया। ग्रामीणों ने सजगता दिखाते हुए कुएँ की मोटर चलाकर आग को फैलने से रोका और दमकल को इसकी सूचना दी। सूचना पर भीलवाड़ा से पहुँची दमकल की मदद से ग्रामीणों ने आग पर काबू पाया। आग से खेत में खड़ी एक बीघा गेहूँ की फ़सल जलकर राख हो गई। आग की सूचना मिलने पर मौके पर आसपास के कई ग्रामीणों की भीड़ जमा हो गई। सोमवार को महेंद्र एस मेहनोत महाप्रबंधक जयपुर अंचल प्रमुख एवं योगेश अग्रवाल उप महाप्रबंधक व उप अंचल प्रमुख द्वारा बैंक ऑफ़ बड़ौदा क्षेत्रीय कार्यालय भीलवाड़ा का दौरा किया गया। इस अवसर पर बैंक ऑफ़ बड़ौदा भीलवाड़ा क्षेत्रीय प्रमुख एवं उप महाप्रबंधक राजेश कुमार सिंह की उपस्थिति में जिन बीसीएस ने गत दिनों में श्रेष्ठ कार्य किया, उनको सम्मानित किया गया। वह क्षेत्र की ग्रामीण तथा अर्ध शहरी शाखाओं के कृषि अधिकारियों साथ व इक्कीस शाखाओं के शाखा प्रमुखों के साथ व्यवसायिक समीक्षा बैठक की गई। बैठक में मेहनत ने नवीन वित्तीय वर्ष की शुभकामनाएँ देते हुए वित्तीय वर्ष 2020-21 में विभिन्न पैरामीटर पर अच्छे प्रदर्शन पर बधाई दी और कहा कि हमारा राज्य कृषि प्रधान प्रदेश है और इसको ध्यान में रखते हुए खरीफ फ़सल हेतु कृषि ऋण स्वीकृत करने प्रत्येक गाँव में हमारा बीसी हो, जिससे घर घर तक बैंकिंग सेवाओं का लाभ पहुँच सके। साथ ही साथ नए कृषकों को बैंक से जोड़ने पर भी प्रकाश डाला तथा कासा जमा, एनपीए वसूली, खुदरा ऋण, वित्तीय समावेशन, कृषि ऋण, नेट बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग, ग्राहक सेवा, एसएमई ऋण आदि सभी मुख्य विषयों के साथ साथ बैंक के नवोन्मेषी पहलुओं पर चर्चा करते हुए व्यवसाय वृद्धि हेतु सभी का मार्गदर्शन किया। बैठक में योगेश अग्रवाल, उप अंचल प्रमुख, अंचल कार्यालय जयपुर ने कहा कि बैंकिंग सुविधा अधिकाधिक लोगों तक सहजता से पहुँचे, इसके लिए बैंक द्वारा गाँवों व कस्बों में बीसी के माध्यम से अधिकाधिक लोगों को बैंक से जोड़ा जा रहा है तथा अधिक नए बीसी को जोड़ते हुए आम जनता के लिए बैंकिंग की उपलब्धता का दायरा बढ़ाने के लिए प्रयासरत है। जयपुर अंचल प्रमुख एम एस मेहनोत की अध्यक्षता में ग्राहक संगोष्ठी का आयोजन किया गया, जिसमें मेहनोत ने ग्राहक सेवा को बैंक का मुख्य ध्येय बताते हुए बैंक की विभिन्न योजनाओं एवं वैकल्पिक डिलीवरी चैनल एवं बैंक द्वारा नवीनतम सूचना प्रौद्योगिकी के माध्यम से ग्राहकों को दी जा रही नवीनतम बैंकिंग सुविधाओं को नए उत्पादों के बारे में अवगत कराया। संगोष्ठी के दौरान एसएमई लोन संबंधित विभिन्न मुद्दों के बारे में चर्चा की गई। मार्केट फीडबैक एवं सुझाव साझा किए गए। कार्यक्रम के अंत में उप क्षेत्रीय प्रमुख एवं सहायक उप महाप्रबंधक सुरेश कुमार खटोड़ ने बैंक के उच्च प्राधिकारियों एवं ग्राहकों का आभार व्यक्त किया और ग्राहकों को बेहतर सेवा के संकल्प को दोहराते हुए मीटिंग में दिए गए सुझावों को नोट किया। एवं उद्यमियों को बैंक द्वारा उत्कृष्ट बैंकिंग सेवा प्रदान करने का आश्वासन दिया। संगोष्ठी में बड़ी संख्या में बैंक के गणमान्य ग्राहकों ने भाग लिया।
राजस्थान नगर पालिका कर्मचारी फेडरेशन के प्रदेश संयोजक किशोर कुमार अग्रवाल, प्रदेश अध्यक्ष भागचंद श्रीमाल, प्रदेश महामंत्री ईश्वर कुमार द्वारा नगर परिषद भीलवाड़ा में परिषद अधिकारियों, कर्मचारियों की बैठक ली गई। बैठक में सभापति राकेश पाठक भी उपस्थित हुए। प्रदेश संगठन मंत्री हरनारायण माली ने बताया कि बैठक में सेवानिवृत्त कर्मचारियों को मेडिकल पुनर्भरण सुविधा उपलब्ध कराए जाने 2004 के बाद हुई भर्तियों के कर्मचारियों को एनपीएस की बजाय नियमित पेंशन सुविधा दिलाए जाने एवं नियमित मेडिकल पुनर्भरण की सुविधा दिलाए जाने के मुद्दों पर चर्चा हुई। बैठक में पूर्व प्रदेश उपाध्यक्ष नंदकिशोर पारिक, कोषाध्यक्ष गोविंद सिंह वर्मा, महेश शर्मा सहित कई सेवानिवृत्त एवं वर्तमान अधिकारी कर्मचारी उपस्थित हुए। सभापति द्वारा गेट पर मास्क नहीं तो बात नहीं, मास्क नहीं तो काम नहीं का निर्देश पत्र लगाया गया। शाहपुरा के सैटेलाइट हॉस्पिटल में कोरोना वैक्सीन लगाने की क्षमता बढ़ाकर 500 प्रतिदिन कर दी गई है। यहाँ वैक्सीन लगाने का कार्य प्रातः नौ बजे से साढ़े पाँच बजे तक बिना किसी अवकाश के हो रहा है। चिकित्सक व नर्सिंग स्टाफ की रेगुलर ड्यूटी लगाने के साथ साथ वैक्सीन लगाने के लिए आने वाले लोगों को प्रोत्साहित करने के लिए भी स्टाफ तैनात किया गया है। सोमवार को शाहपुरा के दोस्ताना ग्रुप ने सामूहिक रूप से स्वप्निक पहुंचकर वैक्सीन करवाया तथा वहां पर मौजूद अन्य लोगों को भी प्रेरित किया। इसी प्रकार आमली कला के भी करीब दो दर्जन से ज्यादा ग्रामीण एक साथ पहुंचे तो वहां मौजूद लोगों में उत्साह का संचार हुआ। सैटेलाइट चिकित्सालय प्रभारी डॉक्टर अशोक जैन ने बताया कि सरकार की गाइडलाइन के मुताबिक कोविड वैक्सीन लगाने का शाहपुरा में अभी तक कोई साइड इफेक्ट सामने नहीं आया है।